जय हिंद एस्पिरेंट्स, welcome और welcome back to our channel join MNS academy. तो कल जैसे ही हम सबको गुड न्यूज़ मिली कि हमारा एग्ज़ाम प्रीवियस पैटर्न के थ्रू ही होगा, बहुत सारे बच्चे बहुत एक्साइटेड हैं and everyone is ready to give their 200%। तो ये प्रोबेबली आपका लास्ट चांस भी हो सकता है एमएनएस इस तरीके से हो। ऐसा भी हो सकता है कि 2023 से आपका एमएनएस एग्ज़ाम ना हो के वो नीट के थ्रू ही कंडक्ट करवाए। तो बिल्कुल कह सकते हैं कि ये शायद हमारा लास्ट चांस है, ठीक है। तो जो बच्चे स्पेशली बहुत सालों से प्रिपेयर कर रहे हैं, they have to give their 200% अगर वो इस साल सिलेक्शन चाहते हैं, क्योंकि ऑनेस्टली स्पीकिंग ज़्यादा मुश्किल उन्हीं बच्चों को आएगी जो 3-4 साल से इस पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं। रादर जो ऐसे बच्चे हैं जो अभी ट्वेल्थ में हैं, इलेवेंथ में हैं, वो अभी अगर इस फील्ड में फ्रेश होते हैं तो वो नीट की तरफ भी अपना फोकस कर सकते हैं। तो ऐसे बच्चे जो अभी ग्रेजुएशन कर रहे हैं और 2-3 साल से और एमएनएस का यही ओल्ड पैटर्न जो है उसी को फॉलो कर रहे हैं, तो you have to give your 200%। आपको अब मतलब लग जाना है दिन रात इसी के लिए मेहनत करने के लिए, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको प्रिपरेशन स्ट्रैटेजीज़ के साथ साथ वो चीज़ें जो भी रिसोर्सेज आपको कहाँ से क्या चीज़ मिल सकती है, ठीक है, आप कैसे यूटिलाइज़ कर सकते हो उसको अपनी प्रिपरेशन के लिए, उसके ऊपर भी मैं डिस्कस करने वाली हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा एंड अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब भी कर देना। Let us begin. सबसे पहले मैं यूट्यूब के सोर्स के साथ स्टार्ट करूंगी और इसमें क्या-क्या ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करेगी। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट is, कोई भी आप एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, आपको उसका Syllabus बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, उस एग्ज़ाम में क्या चीज़ें आती है, मार्किंग स्कीम क्या है, ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। इस वीडियो को काफ़ी बच्चों ने देखा है एंड मुझे रेगुलर कमेंट आते हैं इस वीडियो पे कि आपने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, इस तरीके का वीडियो हमें और किसी चैनल पे या और किसी प्लेटफॉर्म पे नहीं मिलता। The reason being is कि मैंने इसमें प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं, Syllabus क्या है, बुक्स क्या-क्या हैं, ये सारी चीज़ें प्रॉपरली डिस्कस की है विद इन हाफ आवर। तो आपका ज़्यादा टाइम भी कंज्यूम नहीं होगा, आधे घंटे में आपको इस एग्ज़ाम के बारे में बहुत कुछ पता चल जाने वाला है। I am sure अगर आप बिगनर भी हो तो आपको बेसिक पैटर्न तो पता होगा कि इस एग्ज़ाम में 150 क्वेश्चन आते हैं, there is no negative marking, आपके 3 इसमें सब्जेक्ट होते हैं which is science, English and GK. हर एक सेक्शन जो है वो आपका 50 मार्क्स का होता है, ठीक है। टेस्ट आपका कंप्यूटर बेस्ड होता है। ये सारी जो बेसिक चीज़ें हैं आपको पता होनी चाहिए। लैंग्वेज को लेके मुझे रेगुलर क्वेश्चन आते हैं कि मैम क्या बाइलिंगुअल होता है, क्या हम हिंदी चूज़ कर सकते हैं। तो मैं उन सभी बच्चों को फिर से बताना चाहती हूँ, एग्ज़ाम एक ही लैंग्वेज में होता है, वो है इंग्लिश। आपको अपना फ़ोन या कंप्यूटर कुछ अलाउ नहीं होता। कुछ कुछ बच्चे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं कि क्या हम अपने कंप्यूटर से ऑनलाइन एग्ज़ाम दे सकते हैं। ऐसा नहीं होता बेटा, आपको वहाँ पे सेंटर में जाना होता है, वो आपको कंप्यूटर अलॉट करते हैं, आप वहाँ जाके टेस्ट देते हो, ठीक है।
ये एक नेशनल लेवल एंट्रेंस एग्ज़ाम है। आपको क्या लगता है आप अपने घर बैठे कंप्यूटर से टेस्ट दे दोगे? ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो प्रिपेयर अकॉर्डिंगली। आप कोई भी काम कर रहे हो, कोई भी test, not only MNS, अगर आप नीट के लिए भी कर रहे थे तो आपको नीट का बेसिक पता होना चाहिए। जैसे अभी बहुत बच्चों ने नीट का फॉर्म भर दिया because ये जो नोटिफिकेशन आया था प्रीवियस संडे को, लेकिन उनको नीट का पैटर्न नहीं पता था, उनको ये नहीं पता था उसमें नेगेटिव मार्किंग होती है, उनको ये नहीं पता था वो सेवन ट्वेंटी मार्क्स का होता है। सो, इन चीज़ों को आपको अवॉइड करना है, ठीक है। आप किसी भी चीज़ के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, आपको उसका Syllabus, क्या मार्किंग स्कीम है, कितने बच्चे अप्लाई करते हैं, कितना कट ऑफ जाता है, ये सारी चीज़ें थोड़ा-थोड़ा आपको पता होना चाहिए। इस वीडियो की लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को प्रॉपरली देख लें, ओके। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो मंथली करंट अफेयर्स की, तो हमारा मंथली करंट अफेयर सीरीज़ चल रहा है, ओके। हमने अगस्त से स्टार्ट किया है, मार्च तक हमने आपको मंथली करंट अफेयर प्रोवाइड किए हैं और इस मंथ अप्रैल का भी आपको प्रोवाइड करेंगे जैसे ही मंथ एंड हो जाएगा। अगर मैं करंट अफेयर की बात करूँ तो आप सभी को पता है जीके का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है करंट अफेयर। कुछ कुछ स्टैटिक के जो क्वेश्चन आते हैं वो भी कहीं ना कहीं करंट अफेयर से ही रिलेटेड होते हैं। जैसे इस साल यूक्रेन, रशिया, ये सब काफ़ी न्यूज़ में रहा है, तो हो सकता है आपसे एक स्टैटिक क्वेश्चन ही पूछ ले कि यूक्रेन का कैपिटल क्या है। वो क्वेश्चन तो स्टैटिक होगा, लेकिन वो कहीं ना कहीं किससे रिलेटेड होगा, करंट अफेयर से, क्योंकि यूक्रेन जो है वो न्यूज़ में चल रहा है, ठीक है। बाकी अभी प्रीवियस संडे को ही एनडीए एंड सीडीएस का भी एग्ज़ाम हुआ था। मुझे बहुत सारे बच्चों ने मैसेज करके बताया। एज हमारे MNS एग्ज़ाम का एज ग्रुप बहुत ही वाइड है, सेवनटीन टू ट्वेंटी फोर, तो बहुत सारे बच्चे एनडीए एंड सीडीएस दोनों के लिए ही प्रिपेयर करते हैं। सो, जिन बच्चों ने भी करंट अफेयर को फॉलो किया था उन लोगों से मुझे ये पता चला कि कुछ क्वेश्चंस हमारे करंट अफेयर के ऐसे भी हैं जो सीडीएस के एग्ज़ाम में और एनडीए के एग्ज़ाम में आए हैं। जैसे दिसंबर के हमने करंट अफेयर में आपको करवाया था कि जर्मनी की जो है चांसलर चेंज हुए हैं, तो वो क्वेश्चन आपका सीडीएस एग्ज़ाम में आया था। Then Jnanpith award से रिलेटेड आपका क्वेश्चन जो है वो सीडीएस में आया था। Then कुछ क्वेश्चंस हमने जो मॉक टेस्ट में किए थे वो क्वेश्चंस भी आए थे। तो ऑब्वियसली जब हम सुनते हैं तो हमें बहुत ही खुशी मिलती है कि एग्ज़ाम के जो भी हम क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करवा रहे हैं वो question level up to mark है, because अगर यूपीएससी जैसे एग्ज़ाम में पिक हो रहा है तो बहुत चांसेस है कि MNS एग्ज़ाम में भी रिपीट हो, ठीक है। और भी काफ़ी सारे क्वेश्चन थे जैसे कितने स्टेट एंड यूटी है एज ऑफ now. सो ये 2021 का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन हमने मॉक टेस्ट वन में ही किया था। बहुत बच्चे अभी भी कंफ्यूज थे, ठीक है। तो दमन एंड दीव और दादर एंड नागर हवेली को मर्ज कर दिया गया था एज अ वन यूटी, उसकी वजह से हमारे eight UT and twenty eight states है। तो ये क्वेश्चन आपके एनडीए एग्जाम में आया था। Then there was one more question जो हमने ब्रिक्स से रिलेटेड किया था कि ब्रिक्स क्या है, तो it is a group of developing nation. ये क्वेश्चन भी मैंने आपको मॉक टेस्ट में करवाया था। तो ये तो मैंने बस कुछ एग्जाम्पल बताए हैं। आप प्रॉपरली स्टडी करोगे और करंट अफेयर को फॉलो करोगे तो आपको बहुत उससे बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है। Not only this series, अगर ये आपने फिनिश कर लिया है, इसके बाद आपको लगता है कि हाँ मेरे पास टाइम है, मैं और करंट अफेयर पढ़ सकती हूँ, तो आप वीकली करंट अफेयर भी पढ़ो, आप डेली करंट अफेयर भी पढ़ो अगर पढ़ सकते हो तो।
क्योंकि जीके और करंट अफेयर एक बहुत ही वाइड टॉपिक है, आप जितना पढ़ोगे उसमें उतना ही कम रहता है, ठीक है। Next and the most important, ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करवाया है, इसको मैंने पिछले साल रिपीटेडली बोला था कि बेटा कर लो, कर लो, कर लो, इससे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। बहुत सारे अलग-अलग चैनल वाले आपको ये बता रहे थे कि नहीं, रिपीटेड क्वेश्चन नहीं आएंगे, जो क्वेश्चन एक बार पूछ दिया वो क्वेश्चन नहीं आएगा। जब एग्ज़ाम हुआ तो सबको पता चल गया सच क्या है। तो इस पे तो मैं बिल्कुल आपको स्ट्रेस नहीं डालने वाली कि करो या नहीं करो, you are smart enough, आप अपना डिसीजन ले सकते हो। अगर आपने 2021 का जो मैंने आंसर की यहाँ पे प्रोवाइड किया था, जब सॉल्व कर रहे थे तभी मैंने डिस्कस किया था कितने सारे क्वेश्चंस जो हैं वो प्रीवियस ईयर से ही आए हैं, ठीक है। सिमिलर क्वेश्चन तो आए हैं, एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन भी आए हैं। तो अगर आप पहली बार दे रहे हो, आपने ये वीडियोस नहीं देखे हैं तो पक्का देख लेना। अगर आप पहले से एग्ज़ाम दे रहे हो तो मेरे को नहीं लगता मुझे ज़रूरत भी है आप लोगों को ये एक्सप्लेन करने की कि ये कितना इंपॉर्टेंट है। तो ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करवाए हैं, इस सीरीज़ को एक बार कंप्लीटली आपको देख लेना है, ठीक है। And the last playlist I would recommend you is the Lucent general knowledge का प्लेलिस्ट। जो बच्चा भी इस बुक को फॉलो करता है उसको पता है ये बुक बहुत ही अच्छी मानी जाती है, क्योंकि इस बुक से क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं, प्लस इसमें सारा स्टैटिक जीके का अच्छे से कंटेंट दिया हुआ है। सो, इस बुक से जो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे मैंने उसको कवर करवाया है, तो आप इस प्लेलिस्ट को रेफ़र करना। तो आपको मैंने तीन प्लेलिस्ट और एक वीडियो बताया है, तो आप इतना भी देखोगे ना उसके बाद आप खुद रियलाइज़ करोगे कि आपको एग्ज़ाम के बारे में, एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में एंड आपका जो नॉलेज है वो कितना इंक्रीज़ हुआ है, ठीक है। Nextly I come to our app. You can download our app via Google Play Store, ठीक है। आप join MNS Academy जाके सर्च करेंगे तो आपको ऐप मिल जाएगा। सेम इसके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहाँ से भी डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो ऐप पे आपको PDF, study material, courses, test सब कुछ मिल जाएगा। सबसे पहले मैं फ्री स्टडी मटेरियल या पीडीएफ के लिए बात कर लेती हूँ। तो जैसे आप देख रहे हो मंथली करंट अफेयर आपको नोट डाउन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, because आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ मिल जाता है। उसके साथ साथ आपको और भी बहुत सारे स्टडी मटेरियल मिल जाएंगे। जिन बच्चों के पास एनसीईआरटी नहीं है, हमने वहाँ पे एनसीईआरटी भी डाल दी है, ठीक है। बाकी और अगर आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं तो आपको क्वेश्चन पीडीएफ के फॉर्म में, टेस्ट के फॉर्म में भी मिल जाएंगे। एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, काफ़ी बच्चे इसकी हेल्प लेते हैं, हमारा डेली टारगेट। तो हमने हर फिफ्टीन डेज़ के लिए आपको टारगेट दिया है। तो जैसे आप आज से भी अगर प्रिपेयर करना स्टार्ट कर रहे हो तो आप जा सकते हो ऐप पे, आपको यहाँ पे ये डेली टारगेट का पीडीएफ मिल जाएगा। तो वन से फिफ्टीन डे आपको क्या-क्या चीज़ें प्रिपेयर करनी है वो आपको मिल जाएगी। तो डेली आप डे वन का लिख लो अपनी कॉपी में कि हाँ आज ये ये प्रिपेयर करना है, एंड उसके बाद उसको प्रिपेयर कर लो, उसका टेस्ट दे दो या कहीं से कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लो, ठीक है। उसी के बाद सिमिलरली ये पैटर्न फॉलो करते करते आप देखोगे कि फिफ्टीन डेज़ में आपको बहुत सारा Syllabus कवर हो जाएगा। जब आप ये फॉलो कर लोगे उसके बाद आप सिक्सटीन टू थर्टी डेज़ पे आ सकते हो। इसी तरीके से आगे आपको मिलते रहेगा। एज ऑफ now हमने टारगेट फोर्टी फाइव डेज़ तक का कंप्लीट कर लिया है, तो उसकी आपको प्रॉपर पीडीएफ यहाँ पे मिल जाएगी।
तो you can download easily via app. And कुछ कुछ बच्चे जो हैं वो ट्रिक्स या माइंड मैप्स का यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे आपको इलेवन टेंथ ट्वेल्थ की बायो केमिस्ट्री फिजिक्स सारा माइंड मैप मिल जाएगा, तो आप वो भी यहाँ से ले सकते हो, ठीक है। ये सारी चीज़ें फ्री स्टडी मटेरियल में ही अवेलेबल है। एज ऑफ टेस्ट की अगर मैं बात करूँ तो टेस्ट आपको हर सब्जेक्ट का मिल जाएगा, let it be physics, chemistry, bio, English, GK, mock test, sectional test, सारे टेस्ट आपके अवेलेबल है। In case you want to access all the test you can enrol. आपको यहाँ पे Demo Test भी मिल जाएगा, तो आप वो भी एक बार चेक कर सकते हो। अगेन Demo Test की लिंक भी मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से भी डायरेक्ट कर सकते हो in case you don't want to download the app. Next will come to Telegram. Telegram channel हमारा join MNS Academy, आप Telegram पे जाके सर्च करोगे तो आपको ये आराम से मिल जाएगा। अराउंड 9.2 के स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन बहुत सारे मिलते हैं। तो जैसे अगर आप डेली टारगेट फॉलो कर रहे हो, उसके बाद आप चाहते हो कि मैं कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लूँ, ठीक है, तो आप डेफिनेटली Telegram पे विजिट कर सकते हो। यहाँ पे आपको क्विज के फॉर्म में भी क्वेश्चन मिल जाएंगे एंड नॉर्मल फॉर्म में भी क्वेश्चन मिल जाएंगे। साथ ही साथ जो भी हमारे वीडियोज़ आते हैं या कोई भी अपडेट आता है वो आपको सबसे पहले इधर Telegram पे ही मिल जाता है। तो Telegram तो आप मस्ट ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और कुछ दिनों में यहाँ पे फ्री मॉक टेस्ट सीरीज़ भी स्टार्ट होगी, उसके बारे में भी हम आपको अपकमिंग वीडियोस में बता देंगे। So if you are not a member of our Telegram community, make sure to join it, okay. Lastly I want to say you that take this thing seriously guys, because जैसे मैंने बिगनिंग में ही बोला, ये आपका लास्ट चांस भी हो सकता है, ठीक है। तो आप अगर इसको सीरियसली नहीं ले रहे, आप सोचो ठीक है फॉर्म आने दो तब हम स्टार्ट करेंगे पढ़ना, एडमिट कार्ड आने दो तब हम स्टार्ट करेंगे पढ़ना, तो आपका बिल्कुल भी नहीं होने वाला। बिकॉज मैंने देखा है हमारे पास जो बच्चे हैं अगस्त से प्रिपेयर कर रहे हैं, एंड डेफिनेटली मैं ये नहीं कहूँगी कि सारे बच्चे मतलब उतनी डेडिकेशन से प्रिपेयर कर रहे हैं। कुछ बच्चे अभी रिसेंट न्यूज़ की वजह से प्रॉपरली नहीं पढ़ रहे थे, कुछ बच्चे एडमिट कार्ड या एप्लीकेशन जो इतना डिले हो रहा है उसकी वजह से काफ़ी डिस्ट्रैक्ट हो रहे थे। पर ये ज़रूर है कि बहुत सारे बच्चे रेगुलरली मेहनत भी कर रहे हैं, ठीक है। और आपको पता है सिलेक्शन रेट कितना कम है, तो अगर आप उस 220 बच्चों में आना चाहते हो तो आपको मेहनत भी उसी हिसाब से करनी होगी, ठीक है। तो बिल्कुल इसको सीरियसली लीजिए, मजाक में मत लो, हो जाएगा देख लेंगे, ये वाला एटीट्यूड आप छोड़ दो, ठीक है। इस यूनिफॉर्म के लिए, इस ड्यूटी के लिए आप कितने पैशनेट हो। अभी जब आपको पता चला था कि चांस जो है आपको नहीं मिलने वाला, नीट के बच्चों को मिल जाएगा, तब आपको कैसा फील हो रहा था, तो वही सोचो, तो उसी हिसाब से उस चीज़ को दिमाग में रख के आपको कंटिन्यूस मेहनत करनी है। In the end I really hope this video has somewhat help you. So अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना, and don't forget to share guys. Thank you so much for watching.